इसकी वेनुगोपाल जी, पिजिस्वी जी, अकिलेश प्रतप, प्रसाथ सिंग जी, शतील एमक्कान जी, मदन मुहन ज्या जी, जेहराम रमेट जी, जी, कनेया कुमार जी, सुधातर सिंग जी, संजय तिवारी जी, गौतम जी, संतोष मिश्रा जी, एमलेश, सिनियर मेता, कॉंगरेस पार्टी और आज एडी के वरिश मेता जो सेज पे हैं, और लफ्ट पार्टी के भी मेता, भाई और वेलो, युवाओ, आप सब कर यहां बहुत बहुत आज़ाट कैसे हैं आप लोग? मूर कैसा है? एक साल पहले, हमने भार जोड़ो याकरा की, कल्या किमारी से कश्मीर तक चले, चार हसार किलोमेटर चले, लाकों लोग के साथ चले, क्यों? क्योंकि बीजेपी ने, आलेसेस की विचा धाना ने, हिंदुस्तान में, नफरत और हिंसा हैं, हम अपनी बात मीडिया में रहते हैं, मीडिया वाले हमारी बात को लिखाते नहीं हैं, मीडिया में आपको चौके जंटा जरेंगे मोदी जी दिख जाएंगे, अश्वरिया राही जी दिख जाएंगी, मोदी जी के साइड में अविता बच्चन दोगते पर दिख जाएंगे, शारुक खान, आजकल कभी-कभी नितीश रुमाई जी में दिख जाएंगे, मगर दिजेश्टी जी और में नहीं टिखने वाले हैं, क्यों निती यह एक जए तो मिडिया में मारी जगे नहीं बनती है इसलिए हमने बालत च्टोड़ों यात्रा की 4,000 कि लोमेटर हम आपके साथ हिंदुस्तान की जन्ता के साथ मिलक जलेगे और लात्रा में से से हम दोनों की विचार धारा का एक नारा निकला किसे में मिखता नहीं अपने आप भीर में से एक नारा निकला एक आन्मि आता है मेरी और वह आता है मुझे कहता है राहूल जी यह आप 4,000 किलो मेटर चल रहे हो और मैं जानता हूं आप क्या तरहें बदोग का तरना हूं कहता है आप नफ्रत के बाजार में मुखबत की दुकान तो ने है और यही हमारी उचार जार रहा है आपके जेश्विशी का चाहरा देखो इससे देखो यह आपको हर टाइम मुस्कुलाते हुए दिखेंगे अधियो मुस्कुला रहे हैं लालो जी आपको मुस्कुलाते हुए दिखेंगे कोक्रेश पार्टी के मारी नेका टाव मुस्कुला रहे हैं और गीने की नेताब लुचैरा देखो वरेवन मोधी को देखो आपके शाम को देखो रहना सिंख को लुचैरा है यह तो ही पताँ नी क्या होगि है इस लोगों को यह खुशी होते नप्रत गनाते हैं आपके लिए किसी ना किसी के बारे में और किसी नी बात करें हम मुखबत की लुगान बोलते हैं और आप सब कॉंग्रेस के कार्यों करता आजएंटी की कार्यों करता 24 गंटा मुखबत के दुरान बोलिए लोगों से बोलिए और यह पीजेपी के लोगो नफुरत कराते है इसके इसपे खिलावं हम मिलके एक साथ लड़ेंगे और जितेंगे यह देश नफुरत का देश नहीं है ये देश मौपत का और भाईचारे का देश है आपके फूर में आपके DNA में नफ्रत नहीं है, मौपत और भाईचारा आगर है याता में हमने अजारों लोगों से पूछा कि भाई देश में ये जो नफ्रत का महौन बन रहा है इसका कारण क्या है किसानों से पूछा मजगोरों से चोटे चोटे बच्चों से पूछा यहाँ से पूछा और सब ने कहा राहू जी नफ्रत का कारण दर है और डर का कारण अन्याए है ये देश के हर कोने कोने में आप किसी भी गरीब यक्टी से पूछ लोगो हर रोस इस देश के हर कोने कोने में अन्याए होता है आर्थिक अन्याए समाजी अन्याए किस सारवे गिलाप अन्याए युवाओं के गिलाप अन्याए महिलाओं के गिलाप अन्याए जाविया देखो अन्याए ही अन्याए दिखेंगो यह देखो एक और अन्याए के बारे में बोलाओं आर्मी की भट्ती नहीं करवाया अब एक नहीं चीज निप्ली है अब अगर हिंदुस्तान का एक सेनिक एक जवान शहीड होगा तो इसे शहीड का दर्चार दिया जाएदा मगर अगर एक अगली निवीर जिसके दिल में वोही भागना है जो जोँो जवान के जवानके दिल में है अगर वो शहीड होगा तो आर्मी और हिंदुस्तान की सरकार उसे शहीड का दर्चार नहीं देगी दो तरीके शहीर बना दिया एक अग्लीवीर वाला जिसको कोई इसक्त मी मिलेगी और दूसरा जो आर्मी वाला रेगिलार आर्मी वाला अग्लीवीर को ना गैंटीन मिलेगी ना प्रेंचन मिलेगा और ना शहीर का दर्शा मिलेगा हमाई हमाड़ कि यह हिंदुस्तान की दिपेंस का अब equitable नहीं दाना चाहते चेशान के लिए हादि खरीनल के इंदुस्तान के बज़र का पूरा पैसा हुसुन देना चाहते हैं इसलिए हुआ यह अच्छा ठीक है चलो अब यहीं की बाद चोड़ो रेल्वे की बाद परो रेल्वे में अगर बिहार का युगा रोजगार चाहता है आज उसको मिल सकता है करने हैं आपको ना सिहना में भर्टी में लेगी ना रेल्वे में लेगी ना किसी पुब्लिक सेक्टर यूनिट में लेगी क्यों क्यों कि दिल्ली की सरकार चाहती है कि आप सब लोग कॉंट्रैक्ट के मज़़ूर बरो अगनी जो है उसको अगनी नाम दिया है मगर वो कॉंट्रैक्ट लिवर का अगनी है सच्छा ही है उसे चब भी उनको निकालना हो निकाल सकते हैं बिना पूचे बिना पेंशन बिना मदब बिना कुछ उसको नावी बाट देख सकते हैं यह सारे के सारे पुब्लिक सेक्टर यूनिस के साथ यह हो रहा है अब मज़े की बाट आता हूं हिंदुस्तान में पिछणों की आवाजी कितनी है पताईए अच्छा एक बाट आओ यहां के पिछड़वद के लोगें आपने लिगां यह देखा पिछड़वद को होना आपकी हिंदुस्तान में आवाजी कितनी हैं पचास परसेंट हिंदुस्तान में पिछड़वर्वद पचास परसेंट है ललत वर्थ कितना है पंद्रा परसेंट आदि वर्थ कितना है आठ परसेंट पचास और पंद्रा कितने हुए पैसा पराट कितने हुए पैसा पराट कितने हुए पैसा अभी मेरा माइनुरिटी की बात नहीं थी वो भी पंद्रा परसेंट है सब मिलाके अँरे हम सिर्फ के बात परसेंट की बात कते हैं अब मुझे बताओ हिंदुष्कान की सबसे परी कमपरियों के लिस्ट में मालेटी लिस्ट में 75% वाले कितने लोग एक भी नहीं एक भी नहीं टीक है उनकी मैनिजमेंट में कितने लोग हैं कि 80% वाले एक भी नहीं अच्छा बताओ छोड़ो आप शाय सबसे बड़ी कंपनियों के मालिक नहीं बतना चाहते हैं पता नहीं पताओ मीडिया में कितने हैं मीडिया में पिछले वर्ण के लोग कितने हैं बता दो कर दो कि अब कुछना शुरू कर दूगा अभी नहीं अभी पुछना चुनों कर दो हमाँ आप लग जाएक आप मीडिया में मिन पर से लिए ना माले के दा स्कुनिया मैं अधे है ना बहुत पत्रकारों में है और अग्सलाइए हाई कॉर्ट में बता दीजिए हाई कॉर्ट छे सो पचास जजिद हैं मेरे पास यह आपड़ा है छे सो पचास जजिद हाई कॉर्ट में मुझे बता दो 73 परसेंट की कितने हाई हैं मतता दोस छे सो पचास में से स्टी वर्ग के यजिदुर्ग यह Bolsonaro आपकी इस्तेदारि नहीं मीडिया में आपकी हिस्तेदारी नहीं परम Durchsweb प्राइब यूनिभर्सेटी पॉलिजिस कि बिस्कालो उसमे आपका एक मालिक्स देरा है। कि इस में तो ना पॉंट में ना कॉर्प्रेंट इंडिया में ना पीडिया में ना भाइब आपने प्राइब अट्पलिक सेक्टर बेशाष्ट में कहां हो लोग सबसे पहले आप वह रोजगा और जिनको रोजगा मिलता है वो कॉंट्राइक लेबर वाले हैं कॉंट्राइक लेबर जो प्रिहारी मज़्बूरी करते हैं उनकी लिस्ट निकालो और आपको उसमें दलेत आदेवासि और पिछले मिलेंगे मगर पूरी कि पूरी इंडिया में देखो हाई कॉर्ट में देखो कॉर्ट में इंडिया में देखो मीडिया में देखो आपके एक आदमी देखो आपने मीडिया में कभी किसान का चेहरा देखा है मतूर का देखा है अच्छा बता आप सब ने राम मंदिर का इनॉपरेशन देखा निगा टीवी पे जिघा मोदी जी ने राम अंदर का पुरा इनोर्गरेशन किया अपने अच्छा मुझे बताओ उसमें आपको अधानी दिखा अमभानी दिखा अमिताम बच्चत दिखा अश्वरिया राय दिखी इंदुस्तान के सरे अक्टर दिखे उसमें आपको गरीब के साथ दिखा मजबूर दिखा मजबूरी कर रहे थे वो भूके बन रहे थे वो बेरोज़कार है राम अन्मिर के इनागरेशन में नरें द्रबोदी अविता पच्चन अश्वरिया राय हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोड अलबपती अदाली अमानी अल्दा सारे के सारे के मगर एक गरीब यक्ती नहीं दिखा एक किसान नहीं दिखा एक मजबूर नहीं दिखा एक छोटा दुकानदार नहीं दिखा दो हिंदुस्तान बन रहे हैं एक दस पंगरा परसेंट वाला पूरा पूरा धन इनके आख में मीडिया इंके आर्ट में ब्यूरक्रिसी इंके आर्ट में इंदुस्तान का बिजनस का सिस्टम इंके आर्ट में और आप लो बुके मलो मजबूरी करो ये है अन्याय सबसे पहला कदब जमाजिक न्याय का जाती जंगरना है मतलब ये पता लगाना है दले कितने आनिवासी कितने पिछड़े कितने और उसके बार ये पता लगाना है दन किसके आख में है ढंका में मिचलों के आख में कितना है की किसानो के आख में कितना है कि अले कांवासी किए पिए गली пожillis की पिए झाली जंगर ना जैसे आप पर में लड़ती है अस्पताल जाते हो एक्सरे करना आतमूता है तो तूट जोंती जबड़ती हो수 इससे दूर का दूर पाने का पानी हो जागा, सबको पता लग जाएगा, सोली की चिडिया का धन किसके हाथ में है, तरांतिकारी कदम है, और जैसे ही हमारी सक्तार, इंडिया की सक्तार आएगी, हम जाती जंगर्णा को पूरे देश में तरक्या भिवादा है। कुछी में पहले हमने किसानों के लिए MSP की लीगल गयारंटी दी है, हम कानूनी गयारंटी देंगे कि हिंदुस्तान के किसानों को सही MSP दी जाए, एक रांतिकारी कदम है, तो मैं हम से यह कहना चाहता था, कि समाजी कन्याए हो रहा है, आर्टिक कन्याए हो रहा है, किसानों के किना कर्जा माग किया है, एक रुप्या ने गया, इंदुस्तान के 20-25 अरब प्रक्यों का कितना कर्जा माग किया, 16,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 टो जब किसानों का करसा माप होता है कि मीडिया कहती है किसानों को आरसी किया जा रहा है और जब देम मोदी 15-20 लोगों का कि सोबाद कुरूर टर्सामाप करता है तो एक शंद कहते हैं मौती मीडिया एक शम्त नहीं कहता तो इसी अन्याय के गिलार हमने यह याक्रा निकाली आप सब आए आपने याक्रा ये बदद थी अपनी शक्ती थी प्यार दिया मैं आप सब का तेशेश्विशी का आज येडी के जो देता है कॉंग्रेस पांटी के देता है आप सब का दिल से धन्यवाद करता हूं कि आप यहां आए और आपने हमारे साथ ठड़े होके भारत चोड़ो याक्रा में भारत चोड़ो न्याय याक्रा में आपने बहुत बहुत गन्यवाद